नमस्कार, किस्सा UP का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज किस्सा UP का में बात करेंगे जनसंख्या नियंत्रण कानून की। देश में बढ़ती आबादी को लेकर छिड़ी बहस के बीच इस पर नियंत्रण के लिए कानून बनाए जाने की मांग की जा रही है। उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण बिल 2022 को लॉन्च किए एक साल बीत गए। पिछले साल 11 जुलाई को जब इस बिल को CM Yogi Adityanath की सरकार की ओर से लॉन्च किया गया था तो साफ किया गया था कि एक साल के बाद इसे प्रदेश में लागू कर दिया जाएगा। और हाल ही में सीएम योगी ने संकेत दिया कि एक ही वर्ग की आबादी बढ़ने से अराजकता होगी, जनसंख्या का असंतुलन नहीं होना चाहिए। तो क्या जनसंख्या नियंत्रण बिल को लेकर फिर मचेगा घमासान? जनसंख्या नियंत्रण बिल देश के लिए कितना जरूरी है और इस बिल से मुस्लिम समुदायों को क्यों है दिक्कत, आज इसी किस्से पर बातचीत करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
जनसंख्या नियंत्रण कानून कितना जरूरी है वो हम सब तो जानते हैं, लेकिन मुस्लिम समुदाय के लोगों को इससे दिक्कत क्यों हो रही है?
ये मुस्लिम समुदाय के लोगों के दिक्कतों का समाधान है जिसके कारण दिक्कत हो रही है। अगर पूरी स्थिति को देखें, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर क्या-क्या बातें हो रही थी। जब ड्राफ्ट तैयार किया गया उत्तर प्रदेश में, तो पहला विरोध कहाँ से हुआ? विरोध विपक्षी पार्टियों ने किया। विपक्षी पार्टियों को, जो कि शुरुआती दौर से कांग्रेस के समय से भी जनसंख्या नियंत्रण को लेकर बहस छिड़ी हुई है। कांग्रेस ने कई बार इस पर चर्चा की, फैमिली प्लानिंग की नीति भी आई थी कांग्रेस की सरकार के समय में, लेकिन अब कांग्रेस इसका विरोध करती है। इस विरोध की एक बड़ी वजह यही है कि जनसंख्या नियंत्रण नीति से अब मुसलमानों को समस्या हो रही है। अब जब मुसलमानों को समस्या होगी तो कांग्रेस के पेट में दर्द होगा। उत्तर प्रदेश में कुछ ऐसी ही स्थिति अखिलेश यादव की भी है। अखिलेश यादव को भी लगता है कि जहां-जहां मुसलमानों को कोई परेशानी होगी तो समाजवादी पार्टी को उसके साथ खड़ा होना चाहिए। अब जनसंख्या नियंत्रण कानून जो लागू किए जाने वाला है, जिसके लिए CM Yogi Adityanath ने पिछले साल जो ड्राफ्ट लाया था, ड्राफ्ट को पब्लिश भी किया गया, वेबसाइट पर भी लाया गया, उसके जो कई सुझाव भी मांगे गए थे। तो ये सारी प्रक्रियाएं जो चल रही है उसके संकेत अभी उन्होंने जो कहा कि किसी एक वर्ग की जनसंख्या ज़्यादा बढ़ने से अराजकता की स्थिति पैदा होती है और उसको रोकने के लिए जरूरी है कि सरकार प्रयास करे।
सरकार को इन चीज़ों के लिए प्रयास करने की जरूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि सरकार अगर प्रयास नहीं करेगी तो जनता उसमें शामिल नहीं होगी। अगर हिंदुस्तान की स्थिति देखें तो हर चीज़ों में एक सख्ती की जरूरत पड़ती है, क्योंकि हमारे समाज में अभी भी जागरूकता का अभाव है। अब जनसंख्या नियंत्रण नीति किसी एक वर्ग को टारगेट करके नहीं किया जा सकता है। इस नीति में, इस कानून में ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि अगर दो से ज़्यादा बच्चे हिंदुओं को होते हैं तो कोई समस्या नहीं है, उनको सारी सरकारी सुविधाएं दी जाएगी। लेकिन अगर दो से ज़्यादा बच्चे मुसलमानों के होते हैं तो उनको सारी सरकारी सुविधाओं से वंचित रखा जाएगा। ये कानून तो नहीं लाया जा सकता। कानून तो सबके लिए लाया जाएगा, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो। लेकिन सबसे ज़्यादा तकलीफ जो हो रही है इस बात से, वो है मुसलमानों का। अब इसके पीछे एक बड़ा कारण माना जाता है जो अभी के समय में दिखाई पड़ा। उसको उदाहरण के तौर पर देख सकते हैं कि पिछले दो तीन महीनों में जिस तरीके से पूरे हिंदुस्तान में इस्लामिक एकता दिखाई पड़ी है, जो नुपुर शर्मा के टिप्पणी के बाद पैदा हुआ और जो नॉर्थ से साउथ तक हर जगह पर एक ही बार नमाज पढ़ने के बाद जो अचानक से विस्फोट होता था, यानी कि कोई न कोई एक सूत्र है जो सबको पिरो रहा है और एक मैसेज देने वाली संस्था भी है जो हर जगह पर एक मैसेज को पहुंचा रही है। ये इस्लामिक नेटवर्क है। ये हिंदुस्तान में और हिंदुस्तान के बाहर जहां भी मुसलमान हैं वो सब अपने आप को सबसे पहले मुसलमान समझते हैं और उसके बाद वो चाहे वो देश के हों, राष्ट्र के हों या फिर वो दूसरे आधार पर किसी प्रोफेशन के हों, यानी कि कोई भी आधार उनका कमजोर रहेगा, सबसे बड़ा आधार उनका धर्म रहेगा। तो अब हिंदुस्तान की बात करते हैं कि हिंदुस्तान का विभाजन हुआ, पाकिस्तान एक नया देश बना। पाकिस्तान बनने के बाद हिंदुस्तान को उस समय के जो जो तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे, हमारे कांग्रेस के मेंबर थे, यहाँ तक कि महात्मा गांधी जैसे जो अब उस समय तक एक ग्लोबल सिटीजन बन चुके थे, आज भी हैं, वैश्विक स्तर पर उनकी विचारधारा को सराहा जाता है, लेकिन इन लोगों ने भी पाकिस्तान बनने के बाद उस आधार को हिंदुस्तान के साथ नहीं जोड़ा। यानी कि एक कन्फ्यूजन भी पैदा इस बात के लिए नहीं हुआ कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का विभाजन अगर धर्म के आधार पर हुआ है तो पाकिस्तान अगर इस्लामिक राष्ट्र हो तो हिंदुस्तान सेकुलर क्यों हो।
अगर मुसलमान यहां से जा रहे हैं और पाकिस्तान बनाने की मांग सिर्फ उन क्षेत्रों में नहीं हुई थी जिन क्षेत्रों को पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया। लड़ाई केवल सिंध में नहीं थी, बलूचिस्तान में नहीं थी, बंगाल में नहीं थी, पंजाब में नहीं थी। जो पाकिस्तान का क्षेत्र है, ये जब डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा जिन्ना ने की थी तो उत्तर प्रदेश के मुसलमान भी उतना ही एग्रेसिव थे। उन्होंने भी उतने ही हंगामेदार तरीके से हिंसा फैलाई थी, हंगामा किया था। बिहार में भी दंगे हुए थे और बिहार के मुसलमान भी आक्रामक थे, जबकि उनको पता था कि वो बीच के क्षेत्र में है और पाकिस्तान अगर बनेगा तो ऐसा नहीं होगा कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्सों के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में मिलाकर अलग-अलग तरीके से बनाया जाए। यानी कि ऐसा तो था नहीं कि पाकिस्तान एक देश हो जिसका एक जिला बुलंदशहर में हो, एक जिला बिहार के किसी क्षेत्र में हो, एक जिला तमिलनाडु और केरल में हो, ऐसा तो हो नहीं सकता था। उसको एक क्षेत्र बनाया जाता जहां पर पाकिस्तान बनाने थे और इसकी घोषणा भी पहले हो चुकी थी। इनकी मांग में शामिल था कि हमको कौन-कौन सा क्षेत्र चाहिए। तो ऐसी स्थिति में जब उत्तर प्रदेश के मुसलमान या बिहार के मुसलमान या तमिलनाडु और केरल के मुसलमान ये सारे चाह रहे थे कि पाकिस्तान धर्म के आधार पर एक देश बने, तो वैसी स्थिति में आप उनको हिंदुस्तान में रहने के लिए दबाव क्यों बना रहे हैं? क्यों कह रहे हैं कि आपकी मानसिकता तो धर्म के आधार पर एक देश बनाने के लिए है, लेकिन आप यहां आराम से रह सकते हो। इन लोगों ने भारत में रहना स्वीकार किया और उसके पीछे भी एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी मानी जाती है। ये माना जाता है कि अगर हिंदुस्तान के सारे मुसलमान पाकिस्तान चले जाएंगे, जो अलग धर्म के आधार पर देश बना है, तो हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र के तौर पर उभर कर सामने आएगा। दुनिया के सामने हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र होगा। लेकिन अगर कुछ मुसलमान हिंदुस्तान में रहते हैं तो कभी भी यहां पर हिंदू राष्ट्र की बात जब उठेगी तो मानवाधिकार के आधार पर ये लोग संघर्ष कर सकते हैं, बता सकते हैं कि जब हिंदुस्तान में दूसरे धर्म के इतने लोग रह रहे हैं, जब मुसलमान 10%, 20%, 15% हैं, तो ऐसे में हिंदू राष्ट्र कैसे बनाया जा सकता है? एक धर्म के आधार पर राष्ट्र कैसे बनाया जा सकता है? और वो पूरा कंफ्यूजन पैदा किया किसने? इन कांग्रेस के लोगों ने, जो अपने आप को बड़े बुद्धिजीवी कहते थे। ये पूरी दुनिया में एक मैसेज देना चाहते थे कि हम तो मानवाधिकार के पुरोधा हैं। इन लोगों ने ऐसी व्यवस्था बना दी, जबकि उस समय कोई भी समस्या नहीं होती। दुनिया भर में इस बात का संदेश था, जानकारी थी कि हिंदुस्तान का बंटवारा हो रहा है और धर्म के आधार पर एक देश बन रहा है जिसका नाम पाकिस्तान है और वो मुसलमानों का देश होगा। तो दूसरा हिस्सा जो होगा वो हिंदुओं का देश ही होना चाहिए, उसमें मुसलमान घुस के क्यों आएंगे? अब उसी कॉन्स्पिरेसी का एक हिस्सा आगे है।
अब इन लोगों ने जब हिंदुस्तान में रहना शुरू किया तो उसके बाद धीरे धीरे वही महत्वाकांक्षा इनकी बढ़ती गई। जिस तरीके से जिन्ना ने सोचा था कि अगर सालों साल तक, हजारों साल तक भी अगर हिंदुस्तान एक रहा और उस हिंदुस्तान में जो मुसलमान रहेंगे तो उनकी जनसंख्या अभी के हिसाब से अगर लगभग 20 परसेंट है तो पूरे पाकिस्तान को मिला दें, बांग्लादेश को मिला दें, तो ये जो बृहद हिंदुस्तान थे वो उस हिंदुस्तान में भी 30 टू 40 परसेंट मुसलमान हो सकते हैं मैक्सिमम। अगर 30 टू 40 परसेंट मुसलमान हो सकते हैं और जो व्यवस्था हम इस देश में लागू करने वाले हैं, यानी कि डेमोक्रेसी लागू करने वाले हैं, first past the post system है, यानी जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलेगा वही विधायक और सांसद बनेंगे, तो ऐसी स्थिति में कभी भी कोई मुसलमान प्रधानमंत्री नहीं बन सकता, इस देश को चलाने वाला नेता नहीं बन सकता। ऐसी स्थिति में उनको जो चाहिए था कि एक ऐसा देश हो, चाहे छोटा ही सही, लेकिन वो देश हो जहां मुसलमान राज कर सके। अब हिंदुस्तान में जो रहने वाले मुसलमान हैं वो उसी विचारधारा से संचालित हैं। वो लोग भी सोचते हैं, यहाँ के मुसलमान सोचते हैं कि अब जो ये डेमोक्रेटिक स्टेट है, हिंदुस्तान एक लोकतांत्रिक देश है जहां पर चुनाव से सत्ता तक पहुंची जा सकती है, और चुनाव में भारत में ये चुनाव की व्यवस्था जो है उसमें मुंडी गिनी जाती है, यानी कि एक वोट सबका है।
जी।
अब उस वोट की संख्या जब तक नहीं बढ़ेगा तब तक सियासत में, राजनीति में आपका रिप्रेजेंटेशन उस स्तर तक नहीं हो सकता।
नहीं बढ़ेगा जी।
अब यही आधार है कि ये अपनी सारी समस्याओं के बावजूद, जो समस्या कहीं न कहीं जनसंख्या से संबंधित है, उन समस्याओं को झेलते हुए भी चाहते हैं कि हमारा धर्म मजबूत बना रहे, सियासत में हम मजबूती के साथ जाएं, ताकि इस्लामिक एजेंडा पूरी तरह से तो हिंदुस्तान में लागू नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके कुछ-कुछ हिस्सों को हिंदुस्तान में भी चलाता रहे, जो चला रहा है। अभी अगर मान लेते हैं कि 15 से 20 परसेंट के बीच मुसलमानों की जनसंख्या है, लेकिन फिर भी कितनी रीजनल पार्टियां हैं, नेशनल पार्टी तो है ही कांग्रेस जो पूरी तरह से मुसलमानों के पक्ष में रहती है, लेकिन कितनी रीजनल पार्टियां हैं जिसका आधार कहीं न कहीं मुस्लिम है।
जी।
उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार तक जो रीजनल पार्टियां हैं वो सब मुसलमानों के वोट पे नज़र गाड़ी रहती है और उस गड़ाए रहने के कारण वो मुसलमानों के समर्थन में आती रहती है वो पार्टियां।
जी।
तो ये बड़ा आधार है इन लोगों का कि जो समस्याएं हैं उसके पीछे एक बड़ा कारण इनका जनसंख्या भी है।
बिल्कुल।
अब अगर, अगर आपके घर में जो सर्वाइवल करने के लिए पैसे नहीं हैं, खाने कमाने वाले जो लोग हैं और उनके चार पांच बच्चे होंगे तो वो पढ़ाने के लिए अच्छी व्यवस्था कहाँ से दे सकते हैं? वो तो खाने कमाने में ही रह जाएंगे। इसलिए छोटे-छोटे कामों में ये लोग बैठे हुए हैं। ये लोग उस चीज़ का भी फायदा उठा रहे हैं कि मुसलमान पिछड़ा है और पिछड़ा होने के कारण पर नहीं जाएंगे, बल्कि पिछड़ापन है तो सरकार सुविधाएं दे, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट लागू करे, इन लोगों को और ज़्यादा रिजर्वेशन दे, धर्म के आधार पर भी रिजर्वेशन दिया जाए जो भारतीय संविधान में संभव नहीं है, उसमें बड़ा संशोधन करना पड़ेगा, तो धर्म के आधार पर भी रिजर्वेशन दी जाए। और दूसरी तरफ उन समस्याओं के समाधान की एक बड़ी कोशिश की जाती है जो जनसंख्या नियंत्रण कानून के तहत है, क्योंकि उस कानून के लागू होने के बाद आप ये नहीं कह सकते कि हमारे बच्चे जो हैं अल्लाह की देन है, इसलिए हम इस पर नियंत्रण नहीं कर सकते, क्योंकि आपको अगर सरकारी सुविधा का उपयोग करना है तो कानून का पालन करना पड़ेगा।
जी, बहुत अच्छे से आपने समझाया कि क्यों जनसंख्या नियंत्रण कानून जरूरी है, लेकिन ये जब कानून सभी के लिए बराबर है तो ये मुस्लिम समझ क्यों नहीं रहे हैं?
क्योंकि वो समझना चाहते नहीं हैं। वो समझना सिर्फ एक ही चीज चाहते हैं कि अगर उनका वजूद है, जब तक वजूद है तब तक वो इस्लाम के लिए ही लड़ते रहेंगे, जो जिहाद है। जिहाद अलग-अलग तरीकों से होती है और ये भी एक जिहाद ही है कि धर्म के नाम पर कष्ट झेल लो, कितनी भी परेशानियां झेल लो, लेकिन धर्म को पकड़े रहो। और ये धर्म को पकड़े रहने का मतलब है कि हिंदुस्तान में भी अपनी जनसंख्या इतनी बढ़ाओ ताकि जो डेमोक्रेटिक स्टेट होने के कारण लोकतंत्र में जो वोट का अधिकार दिया गया है उसमें आपका वोटिंग परसेंटेज बढ़े और दूसरी पार्टियां भी उनके पीछे चलना शुरू करें। और यही आधार है, यही कारण है कि अपनी सारी समस्याओं के बावजूद इस जिहाद में वो शामिल हो रहे हैं। जिहाद का मतलब सिर्फ वही नहीं है जो सामने दिखाई पड़ता है गला काटने वाला, ये भी एक तरह से मुसलमानों का जिहाद है। और इन जिहादियों का इलाज तभी हो सकता है जबकि सख्ती से कानून को लागू किया जा सके।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने।
धन्यवाद।
तो जिस तरह से आबादी बढ़ रही है वो एक चिंता का विषय है, इस बात को सबको स्वीकार करना होगा। बढ़ती आबादी अल्पसंख्यकों के लिए भी खतरा है। हम विश्व गुरु तभी बन सकते हैं जब जनसंख्या नियंत्रण विधेयक लाया जाए। जनसंख्या को नियंत्रण में लाना बहुत जरूरी है। जिस तरह से जनसंख्या बढ़ रही है, हम विस्फोट की ओर आगे बढ़ रहे हैं। जनसंख्या नियंत्रण कानून पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। आज के हमारे खास शो किस्सा यूपी का में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।